I never really know what's going on. Look at me sometimes.
वीवो का V29 जो कि हाल में ही लॉन्च हुआ है और V27 के सक्सेस के बाद मतलब वो इसका सक्सेसर है। और V27 सीरीज़ आप जानते हो बहुत नेक्स्ट लेवल भाई फ़ोन था, आज भी काफ़ी अच्छा काम कर रहा है। आज रिव्यू होने वाला है वो है V29 Pro का, क्योंकि आप में से अगर कुछ लोग V29 लेने का सोच रहे हो या आपके पास बजट सही है और आपको एक गेमिंग फ़ोन चाहिए तो V29 कैसा फ़ोन रह सकता है वो बात मैं करूँगा और बिल्कुल रियल एक्सपीरियंस मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। यहाँ पे कोई फेक बात है या कोई अलग से अपने पास में मिला के नहीं बताऊँगा, जो मेरे साथ मेरा एक्सपीरियंस रहा है इस फ़ोन का वो मैं बात करने वाला हूँ। बाकी आप फ़ोन काफी अच्छा है और आज होने वाला है इसको मुझे यूज करते हुए पूरे 20 दिन और अपने 20 दिन का रियल एक्सपीरियंस मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। क्या ये वैल्यू फॉर मनी है? अगर आप 40,000 लगाते हो क्या ये वो वैल्यू प्रोवाइड करवा पाएगा जो कि 40k के फोन में होता है? तो हम सारी बात इसमें करने वाले हैं। सबसे पहले अगर मैं स्टार्ट करूं उसके डिजाइन से, क्योंकि आप जानते हो कि वीवो के जो फोन होते हैं वो डिजाइन के मामले में बहुत ही नेक्स्ट लेवल काम करते हैं और ज्यादातर खासकर वीवो की वी सीरीज. तो इसका जो डिजाइन है ये ग्लास बैक के साथ आता है। दो तीन कलर्स आपको इसमें देखने को मिलेंगे, जो कि मेरे पास ये वाला हिमालयन ब्लू वाला है और इसमें एक कलर और आता है जिसमें वो कलर चेंज करता है, लेकिन ये ज्यादा प्रीमियम फील देगा। मैं अपना बताऊं एक्सपीरियंस, अगर आप कलर चेंज वाला लेते हो वो भी अच्छा है, लेकिन अगर मैं अपना रियल एक्सपीरियंस बताऊं, ये जो ग्लास बैक वाला डिजाइन आपको मिलता है ये ज्यादा प्रीमियम फील कराएगा आपको उस वाले कलर चेंजिंग वाले से। तो मैं रिकमेंड करूंगा कि आप ग्लास बैक वाला लो, ये ज्यादा बेटर है। डिजाइन में काफी अच्छा है, कैमरा बम्प जो आपको मिलता है वो काफी अच्छा है और इसमें सबसे बेटर चीज जो इसमें एक रिंग मिलती है, कैमरा रिंग। अगर मैं अभी आपको ऑन करके यहाँ पे लाइव दिखा दूं और यहाँ से आप देख सकते हो तो ये रिंग है, ये बहुत ही सही मुझे लगती है। मतलब कि ये एक वैल्यू फॉर मनी मुझे लगता है कोई ऐसी चीज है जो कि अभी तक डिवाइस में ज्यादातर नहीं है। डिजाइन के मामले में नेक्स्ट लेवल है, कहीं भी आपको इसमें डिजाइन में कोई कमी नहीं मिलने वाली। तो ओवरऑल डिजाइन नेक्स्ट लेवल का है। दूसरी चीज अगर बात करें, देखो मैं जो चीज बताने वाला हूं वो अपना जो एक्सपीरियंस होता है जैसे कि रियल में होता है, आप, आपके इन हैंड फील कैसा है, फोन का कैमरा कैसा है, डिस्प्ले कैसा है या बैटरी, वो सारी चीज बताने वाला हूँ। एक रियल पर्सन लेता है फोन को, उसको कैसा फोन लगता है वो बताने वाला हूँ। यहाँ पे अगर मैं इन हैंड फील की बताऊं तो यहाँ पे ये अगर आप ऐसे पकड़ते हो, मैं जैसे दिखाऊं आपको ऐसे पकड़ते हो, यहाँ पे ये जो कर्व्ड है ये आपको पीछे से भी कर्व मिलता है और स्क्रीन तो कर्व है ही है, तो इसकी वजह से ये फोन बहुत पतला हो जाता है देखने में और इस वजह से ये आपको पकड़ने में आपकी जो ग्रिप होगी वो काफी अच्छी होगी और मतलब ऐसा नहीं लगेगा कि आपने कोई चौड़ा सा फोन, बड़ा सा फोन पकड़ रखा है, ऐसा बिल्कुल फील नहीं होगा। तो यह पकड़ने में इन हैंड फील आपको अच्छी रहेगी।
और प्रीमियम फील है, तो यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं। इन हैंड में नेक्स्ट लेवल का यह पकड़ सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। फोन की ग्रिप काफी अच्छी बनती है। अगला पॉइंट हमारा है डिस्प्ले। आप जानते हो 6.78 इंच का आपको इसमें डिस्प्ले मिलता है, जो कि काफी ज्यादा बड़ा डिस्प्ले है और डिस्प्ले में कहीं कमी नहीं है। यहां तक कि आपको जो कर्व्ड डिस्प्ले मिलता है, आप अगर कभी-कभी ये नोटिस किए होगे काफी फोन में, जैसे कि लावा अग्नि 2 में आप कर्व के साइड में यहाँ पे अगर आप यूज करते हो वो अपने आप वर्क करने लगता है। मतलब आपका टच हो रहा है, आप हाथ में ऐसे फोन को पकड़े हो और स्क्रॉल डाउन कर रहे हो, यहाँ पे क्या होता है कि वो फोन अपने आप मतलब वो एक्सीडेंटली टच जो होते हैं वो होने लगता है। वो इस फोन में बिल्कुल नहीं है। अगर आप फोन को पकड़ते हो कर्व वाले एरिया से ग्रिप करके, वहां पे वो अपने आप काम नहीं करेगा। ये छोटी छोटी चीजें जो होती है इसको बहुत ज्यादा नोटिस करके फोन को लेना चाहिए, तो काफी बार प्रॉब्लम्स हो जाती हैं। तो यहाँ पे कोई एक्सीडेंटल यहाँ पे टच इशू नहीं है, डिस्प्ले में ब्राइट है, वीडियोस वगैरह काफी नेक्स्ट लेवल निकलती है, कलर्स काफी पॉपअप होते हैं, काफी पंची होते हैं। तो कलर्स वगैरह में आप अगर नेटफ्लिक्स वगैरह यूज करते हो, यूट्यूब पे वीडियोस देखते हो तो फोर के एच डी आर में कहीं लैग नहीं मिलेगा। वीडियो वगैरह में आपको काफी ज्यादा मतलब एक्यूरेट डिस्प्ले आपको मिलेगा, काफी अच्छा मिलेगा। जो मैं अपने रियल एक्सपीरियंस है वो शेयर कर रहा हूँ, डिस्प्ले में कोई कमी नहीं है। आप जब रियल में इस फोन को हाथ में लोगे और डिस्प्ले को यूज करोगे तो यहाँ पे आपको ब्राइटनेस से भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो काफी नेक्स्ट लेवल का इसमें डिस्प्ले मिलता है। और डिस्प्ले से एक चीज आती है जो कि V27 में अगर आप यूज करते हो आपको पता होगा कि V27 में फोन हीट होने के बाद डिस्प्ले का जो ब्राइटनेस है वो थोड़ा सा डाउन कर लेता था, लेकिन इसमें भी वो चीज मुझे लगता है बहुत हार्ड पे होता है, ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है, मेजर मेजर प्रॉब्लम नहीं है। मतलब डिस्प्ले में ब्राइटनेस वगैरह कम होने की दिक्कत अभी तो इसमें नहीं है, तो यहाँ पे ब्राइटनेस से भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आप आउटडोर में फोन को यूज करते हो वहां पे आपको सही ही ये ब्राइटनेस देने वाला है। ओवरऑल डिस्प्ले काफी लाजवाब है। अब बात कर लेते हैं हम इसके हीटिंग से, क्योंकि आप जानते हो जो फोन होते हैं, कोई भी आप फोन उठा के देख लो, वो आईफोन ही क्यों ना हो, हीट सब फोन होते हैं। लेकिन वीवो की अगर बात करें, ये फोन भी हीट होता है, लेकिन हीट होने के बाद कोई प्रॉब्लम इसमें वैसे कोई मेजर प्रॉब्लम अभी तक नहीं नोटिस हुआ है। जैसे कि जानते हो एस ट्वेंटी वन एफ ई में अगर कितना भी हीट हो जाए, लेकिन उसमें जो परफॉर्मेंस है वहां पे कमी नहीं मिलती है, चाहे वो वीडियो हो या वहां पे कोई यूज मतलब यूज करते टाइम हो, कुछ भी हो, वहां पे प्रॉब्लम्स नहीं मिलती हैं। तो इसका भी है कि हीटिंग इसमें नॉर्मल है, ज्यादा ही ओवर हीट नहीं होता। और कभी अगर आप आउटडोर में फोन को यूज कर रहे हो, हीट होता भी है अगर कैमरा वगैरह यूज करने में, तो वहां पे कोई मेजर प्रॉब्लम नहीं है। तो हीटिंग से भी कोई दिक्कत इस फोन में आपको नहीं मिलने वाली, क्योंकि जो प्रोसेसर है वो अच्छा है। प्रोसेसर की बात, Gaming की बात हम अभी आगे करने वाले हैं और उसमें हम थोड़ा सा Gaming भी टेस्ट करेंगे, सब कुछ हम करने वाले हैं। अब बात करते हैं इस फोन का जो अगला पॉइंट है वो है बग्स। आप जानते हो फोन जो होते हैं वो कितने भी ज्यादा, आप कितना भी महंगा ले लो, वहां पे कहीं ना कहीं बग्स रह ही जाते हैं। तो क्या V29 Pro में कोई बग है जो कि मुझे नोटिस हुआ हो? मैं बताता हूं वो उसकी रियलिटी। मैं बताऊं, इस फ़ोन में अभी तक कोई मेजर बग्स भी मुझे यहाँ पे नोटिस नहीं हुए हैं, या कोई प्रॉब्लम हो अपने आप फ़ोन चलते चलते कुछ ग्लिच हो जाए या कुछ डिस्प्ले में प्रॉब्लम, मतलब बग्स के मामले में भी ये फ्री है। यहाँ पे वी ट्वेंटी सेवन की तरह कोई प्रॉब्लम नहीं है और बग्स वगैरह अब भी नोटिस नहीं हो रहे हैं, तो बग्स में भी ये बिल्कुल फ्री समझो इसको। 40 के अगर आप देते हो तो यहाँ पे आपको बग्स तो देखने को नहीं मिलने वाले अभी के टाइम पे। अब बात करते हैं इसके परफॉर्मेंस से, बहुत ही नेक्स्ट लेवल का परफॉर्मेंस है। मैं रियलिटी बता रहा हूँ, मैंने इस फोन पे एडिटिंग की है four K sixty S twenty one F E का जो फुटेज होता है four K sixty F P S वाला, डबल लेयर करके मैंने एडिट किया, मतलब एक लेयर फोर के की वीडियो उसके ऊपर एक लेयर और फोर के की, तब पर ये फोन लैग नहीं हुआ है, हीट तक नहीं होता है। तो परफॉर्मेंस आप सोच सकते हो जिसका डायमेंसिटी 8200 है वो बहुत ही एक्यूरेट काम करता है, नेक्स्ट लेवल का काम करता है। यहाँ पे परफॉर्मेंस के मामले में बिल्कुल इसको 100% कहना चाहूंगा, ये फोन लाजवाब है। हम Gaming भी टेस्ट करने वाले हैं, बाकी परफॉर्मेंस ओपी मिलती है इसमें। बात करते हैं हम अब इसका Gaming का, और अभी मैं थोड़ा सा आपको इसमें Gaming करके भी दिखाने वाला हूं ताकि आपको अंदाजा हो सके। ज्यादा लंबी क्लिप नहीं करेंगे, लेकिन आपको मेन मेन पॉइंट में बहुत ज्यादा हॉट ड्रॉप दिखाने वाला हूं कि क्या ये फोन उस हॉट ड्रॉप को कंट्रोल कर सकता है, क्योंकि आप जानते हो बहुत ही ज्यादा लैग होता है अगर आप बूट कैंप पे लैंड करते हो। सब टेस्ट करते हैं कि इस फोन से Gaming का रिकॉर्ड किया गया है। चलते हैं उस क्लिप पर। तो यहाँ पे मैंने टाइमर को लगा दिया है। तो सबसे पहले चेक करते हैं गेम को ओपन करने में ये कितना टाइम लगाएगा। मैं करता हूँ गेम पे टैप और साथ में टाइमर स्टार्ट करता हूँ, वन टू थ्री। तो टाइमर अपना स्टार्ट हो चुका है। देखते हैं कि डायमेंसिटी 8200 कितना फास्ट ये ओपन करेगा गेम को, क्योंकि ये भी चेक करना बहुत ही जरूरी होता है। लोग इसको वैसे चेक नहीं करते, लेकिन हम सब चेक करने वाले हैं। तो यहाँ पे ये टाइमर लगा है, देखते हैं गेम को ये कितना सेकंड में ओपन करता है। तो यहाँ पे काफी तेज ही ओपन लग रहा है और मैं तुरंत ये स्टॉप करूंगा। यहाँ पे ये होने वाला है स्टार्ट वन टू थ्री बाईस तेईस, देखते हैं कितना देर लगाता है। तो यहाँ पे देख सकते हो 25 सेकंड में इसने ओपन किया है, जो कि काफी सही है, नॉर्मल है, कोई इससे प्रॉब्लम नहीं है ओपन होने से, क्योंकि इसकी परफॉर्मेंस से हम देखते हैं। बाकी ओपन होने में अगर ये टाइम लगाता है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। गेम अपना मैंने 60 एफपीएस पे कर दिया है, वीडियो को 4K में ये वीडियो शूट रहा है, मतलब बहुत स्मूथ आपको अंदाजा हो जाएगा, इसलिए किया। ये है एफपीएस, इसको कर लेता हूँ ऑन, और अब यहाँ पर एफपीएस हमें लाइव दिखाई देंगे, जो कि देख सकते हो 60 दिखा रहा है अभी, राइट। अब 60 दिखा रहा है, यहाँ से मैं करता हूँ गेम को ओपन गेम, और इसके बाद मैं भी यहाँ पे आपको मैप दिखाता हूँ। ये देखो सारे मैप, मतलब मैं रैंक में भी सब कुछ करूंगा हॉट ड्रॉप। सबसे पहले मैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन करता हूँ ताकि और ज्यादा हैवी इस पे लोड पड़ सके फोन पर, ताकि देख सके कितना प्रॉब्लम दे सकता है। क्या ये डायमेंसिटी 8200 वैसा ही वर्क करने वाला है जैसा कि ये करता है। चल करते हैं, यहाँ मैंने कर दिया रिकॉर्डिंग को भी ऑन। अगर मैं आपको यहाँ पे दिखाऊं तो आपको दिखाता हूँ, ये देख सकते हो यहाँ पे ये रिकॉर्डिंग भी हमारी ऑन हो चुकी है, इसको करते हैं साइड में और करेंगे हॉट ड्रॉप और देखेंगे कि क्या काम हमारा ये फोन करने वाला है। यहाँ सिक्सटी एफ पी एस बिल्कुल कांस्टेंट है, कोई लैग जिटर नहीं है, जो कि मैं फील कर पा रहा हूँ, बिल्कुल सही चल रहा है गेम। हीटिंग की बात कर, करें तो मैं यहाँ पे हीटिंग बताऊँ तो ये थोड़ा सा वार्म सा मुझे लग रहा है पीछे से, लेकिन अभी हीटिंग कम है। लेकिन देखते हैं कि हीट होने के बाद कितना प्रॉब्लम करता है, सबसे टेस्ट करेंगे। बूट कैंप लैंडिंग तो स्टार्ट हो गई है, देखते हैं कि क्या होने वाला है। 60 एफ पी एस अभी भी है, जो कि काफी लाजवाब चीज है इस फोन की।
यहाँ पे लैंडिंग हमारी हो रही है और रिकॉर्डिंग ऑन है, अभी भी 60 एफपीएस यहाँ पे दिखा रहा है, मतलब कि बूट कैम्प में 60 एफपीएस बहुत ही सही चीज़ है। तो मैंने बोला था कि इसका प्रोसेसर काफ़ी ज़्यादा कैपेबल है गेमिंग के लिए। अभी हम आगे चलेंगे, जब यहाँ पे फाइट लेंगे तब देखेंगे कि क्या हो सकता है। अभी तो यहाँ पे मैं फ़ोन को इधर उधर कर रहा हूँ, लेकिन यहाँ पे जायरो काफ़ी अच्छा काम कर रहा है, कोई लैग जिटर या यहाँ फ्रेम ड्रॉप जो होते हैं वो भी मुझे फील नहीं हो रहा है, जो कि काफ़ी सही चीज़ है। हम चलते हैं, थोड़ा सा रश मारते हैं ऊपर, मुझे लगता है कि स्क्वाड है और देखते हैं स्क्वाड में क्या हो पाएगा इस फोन के साथ, कहीं लैग ना हो जाए। तो यहाँ पे है और मैंने ईयरफोन नहीं लगाया तो साउंड का मुझे थोड़ा नॉलेज नहीं है। तो ये आप देख सकते हो मैंने एक गिराया, मतलब यहाँ पे कोई भी लैग नहीं था और मुझे साउंड का भी नॉलेज नहीं था, ईयरफोन हमारा नहीं लगा हुआ है फ़ोन में तो। लेकिन फ़ोन बहुत सही चला है गेम को, कोई भी लैग फ्रेम ड्रॉप नहीं है। मैं यहाँ पे जॉर्जो में लैंड कर रहा हूँ और जॉर्जो में अभी कोई नहीं है, लेकिन हाँ स्मूथ तो लैंड हो रहा है। इसके बाद हम चलेंगे सीधा यहाँ से हॉट ड्रॉप पर। तो अभी मैं यहाँ पे लैंड करके देखूंगा, क्योंकि लैंड करने के बाद भी कभी-कभी नीचे ग्लिच हो जाता है, तो कोई ग्लिच नहीं, काफ़ी सही है। अब चलते हैं हम यहाँ से सीधा हॉट ड्रॉप पर और वहाँ पर देखेंगे क्या हो सकता है फाइट के टाइम। तो यहाँ पे मैं जा रहा हूँ, हल्का सा मुझे ऐसा लगा कि यहाँ पे हल्का सा फ्रेम ड्रॉप मुझे फील हुआ है थोड़ा सा, क्योंकि यहाँ पे काफ़ी प्लेयर्स हैं। मैं यहाँ पहुँचा हूँ, देखते हैं कि यहाँ पे कितना स्मूथ ये काम करेगा, क्योंकि इसका 80 टू 100 मुझे लगता है कि बहुत सही जाने वाला है। कस्टम में ये काफ़ी अच्छा चलता है, तो नॉर्मल गेम में तो कोई प्रॉब्लम होने ही नहीं वाली है। तो अगर आप 40 के लगाते हो अपने फ़ोन पे गेमिंग करना चाहते हो, यहाँ मुझे लगता है ये बेस्ट डिवाइस हो सकता है। जैसा कि आप देख पा रहे हो मैं यहाँ पे चला रहा हूँ, लेकिन मुझे कोई भी फ्रेम ड्रॉप, आप भी ये चीज़ फील कर पाओगे कि यहाँ पे कोई फ्रेम ड्रॉप्स नहीं देखने को मिले हैं। थोड़ा सा कभी-कभी माइनर सा हो जाता है, वो अलग बात है, लेकिन यहाँ पे फाइट लेते टाइम आप देख सकते हो कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। और यहाँ पे मतलब ओवरऑल गेमिंग काफ़ी अच्छी है, करा रहा है। हम अभी सब कुछ चेक करने वाले हैं, थोड़ा सा और हम अभी देखेंगे। तो यहाँ पे आपने देखा कि यहाँ पे मैंने मतलब कि काफ़ी सही से ये गेम को प्ले किया। अब यहाँ पे होने वाला हूँ मैं डाउन, जो कि हो गया। इसके बाद हम फिर से वहीं आए दोबारा लैंड करने के बाद, तो यहाँ तो काफ़ी अच्छा चला, लेकिन हम देखेंगे स्प्रे। यहाँ पे एक गाड़ी जा रही है, जैसे कि देख सकते हो वो गिर गया, मतलब कि इसमें अगर लैग हो जाता है क्या होता है कि आपका फायर एम हिल जाता है उसके हिसाब से, लेकिन यहाँ पे एकदम एक्यूरेट एमिंग थी, तो जायरो भी काफ़ी अच्छा काम कर रहा है। तो बहुत मस्त और बहुत ही नेक्स्ट लेवल का ये गेमिंग फ़ोन करा देगा अगर आप गेमिंग के लिए लेना चाहते हो, चाहे जो हो, ओवरऑल गेमिंग नेक्स्ट लेवल के 60 एफपीएस कांस्टेंट यहाँ पे चल रहा है।
यहाँ पे अगर मैं Gaming के बारे में बताऊं, Gaming में यहाँ पे कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। अगर आप बूट कैम्प वगैरह मतलब Gaming के, मैं यहाँ तक अपना एक चीज और बताता हूँ, मैंने इस फोन पे कस्टम्स खेले हैं जो कि आप जानते हो लास्ट जोन में 30 से 35 प्लेयर्स रहते हैं, वहां पे क्या लैग होता है, लेकिन ये फोन कभी लैग नहीं हुआ। मैंने बहुत सारे कस्टम भी इस पे टेस्ट किए हुए हैं और कभी भी लैग मुझे मतलब हल्का सा फ्रेम ड्रॉप भी देखने को नहीं मिला। तो परफॉर्मेंस में Gaming के मामले में अगर आप Gaming करना चाहते हो और आप काफी अच्छी Gaming करना चाहते हो तब वहां पर आप इसको बिल्कुल ले सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है, Gaming आप कर सकते हो। ओवरऑल Gaming नेक्स्ट लेवल की इसमें होगी। अब बैटरी ड्रेन टेस्ट तो वैसे मैंने भी इसका नहीं किया, लेकिन जो मुझे इसका बैटरी बैकअप मिला है वो काफी ज्यादा लाजवाब है। अगर मैं बताऊं दिन में अगर मैंने इसको 100% चार्ज किया, पहली बात तो अच्छी बताता हूं कि रात में 100 करके रखा, सुबह मुझे ये इसमें कोई 4-5% का ड्रॉप नहीं मिलता है। जैसा कि कुछ फोन वीवो 27 में ऐसा कुछ कमेंट आते हैं कि उनका बैटरी ड्रॉप हो जाता है अपने आप रात में ही, लेकिन इसमें ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है। जिसकी बात करें बैटरी बैकअप की, बैटरी बैकअप काफी ज्यादा अच्छा है, पूरे दिन का बैकअप ये दे ही देता है। और अगर मैं स्क्रीन ऑन टाइम की बात करूं, रियल जो है वो है 7 से 8 घंटे का। मतलब आप अगर एक बार चार्ज करते हो 7 से 8 घंटे 120 हर्ट्ज पर यूज करोगे तब जाके वो 7 से 8 घंटे का बैकअप दे रहा है। फोन की बैटरी काफी अच्छी है। चार्जिंग की बात करें तो यहाँ पे 80 वाट चार्जिंग है, वो भी हम टेस्ट करेंगे, तो चार्जिंग भी काफी फास्ट ही होती है। अब बात कर लेते हैं हम इसके कैमरे से, जो कि एक मेन पॉइंट है वीवो के फोन पे, खासकर वीवो की वी सीरीज जो होती है उसमें कैमरे काफी ज्यादा रोल अदा करते हैं। मतलब आप जानते हो कैमरे काफी अच्छे होते हैं अगर हम आसान भाषा में बोले तो। कैमरा इसका लाजवाब है। आपको यहाँ पे फ्रंट और बैक से 4K 60 FPS का फीचर मिलता है, जो कि एक अच्छी चीज है वीवो की मुझे लगी है। आप 4K में मतलब वीडियो वगैरह शूट कर सकते हो। और कलर्स की बात करें हम तो इसमें ज्यादा आपको बूस्टेड कलर नहीं मिलने वाले, थोड़ा सा नेचुरल साइड ही रहते हैं। V27 या V27 Pro उसमें कलर बूस्टेड थोड़ा ज्यादा था, लेकिन वो भी बुरा नहीं था, सही लगता था वीडियो देखने में। लेकिन जो इसका वीडियो है वो थोड़ा सा नेचुरल है, मतलब उससे बूस्टेड जो था, जितना बूस्टेड V27 था उससे थोड़ा सा कम बूस्ट करता है कलर को, जो कि काफी सही। डिटेलिंग वगैरह काफी अच्छी आती है, वीडियो हो फोटो हो। फोटो की बात करें, यहाँ पे आपको एक टेली फोटो मिलता है, लेंस वो है 12 एमपी का, जो कि 2x जूम करके फोटो लेता है। वहां पे इसकी जो क्वालिटी है वो भी काफी अच्छी है और फोटोज वगैरह में पोर्ट्रेट भी काफी अच्छा है। नॉइज वगैरह आपको कहीं भी देखने को नहीं मिलेगा इस फोन में, तो फोटो वगैरह के लिए काफी नेक्स्ट लेवल का है। और मैं इसको पता नहीं मैं वीवो को ऐसा क्यों बोलता हूँ, डीएसएलआर टाइप फोटो लेता है। मुझे ऐसा फील होता है कि इसका जो फोटोज होते हैं, चाहे वो टू एक्स हो, वी ट्वेंटी सेवन हो, ट्वेंटी नाइन हो, ट्वेंटी नाइन प्रो हो, कोई भी वी सीरीज का फोन हो, वहां पे जो कैमरा होता है वो काफी लाजवाब होता है और जो उसका बैकग्राउंड ब्लर होता है वो मुझे काफी पसंद आता है। तो मैं कैमरे के मामले में V29 Pro को बिल्कुल नेक्स्ट लेवल का रखता हूं। तो यहाँ कैमरे में कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपको फीचर्स भर भर के देखने को मिलते हैं। अब हम बात कर लेते हैं ओवरऑल कि क्या ये फोन वैल्यू प्रोवाइड करवाता है 40,000 के प्राइस रेंज में। सबसे पहले अगर मैं आपको बताऊं, यहाँ पे अगर आप एक फोन ऐसा लेना चाहते हो कि आपको उसमें Gaming भी करनी है, वो भी Gaming कस्टम टाइप, आप कस्टम खेलना चाहते हो या थोड़ा हैवी Gaming करना चाहते हो, वो बात करते हैं। यहाँ पे गेमिंग काफी नेक्स्ट लेवल की आपको इसमें देखने को मिलेगी। हम बात करें परफॉर्मेंस, एडिटिंग वगैरह का आपका कोई चैनल है या कुछ भी करना चाहते हो, रील शूट करके उसको एडिट करना चाहते हो, वहां पर भी आपको यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं मिलेगी। परफॉर्मेंस में भी अच्छा काम करता है, इन हैंड फील भी काफी अच्छा है, डिजाइन काफी ज्यादा नेक्स्ट लेवल का मिलता है। यहाँ पे बग्स वगैरह आपको नहीं मिलेंगे, ब्राइटनेस से ज्यादा प्रॉब्लम नहीं होती, हीटिंग भी कम ही होता है, तो ओवरऑल काफी सही ये अपना परफॉर्मेंस दे ही रहा है। गेमिंग भी काफी अच्छी, मतलब कैमरा गेमिंग सब कुछ इसमें ओवरऑल काफी अच्छा है। और मैं एक चीज बिल्कुल हंड्रेड परसेंट कह सकता हूँ, फोर्टी के के प्राइस रेंज में ये एक नेक्स्ट लेवल का फोन है और इसमें आपको ओवरऑल वो सारी चीज मिलेगी जो आप एक फोन में चाहते हो कि आपको गेमिंग भी करना है, मतलब सब कुछ जो करना है सब ये फोन करा के देगा। ओवरऑल आपको इस फोन में वो सारी चीज मिलने वाली है जो आप करना चाहते हो, चाहे वो गेमिंग हो, कैमरा हो, बैटरी परफॉर्मेंस, सब कुछ नेक्स्ट लेवल का है। Overall phone best value for money है फोर्टी के के प्राइस पे। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके लाइक कमेंट भी कर सकते हो। मिलते हैं किसी और नई वीडियो में।